स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल SG Food World में गर्मिया आ चुकी है दोस्तों और उसके साथ हमें जरूरत पढ़ती है बहुत सारे ड्रिंक्स और मॉक्टेल्स की तो इसी एक रेसिपी के साथ मैं लोटी हूँ जिसका नाम है फ्रेश लाइम सोडा बहुत ही असानी से बन जाती है दोस्तों ये रेसिपी इस रेसिपी की शुरुवात करने से पहले आए दोस्तों अगर आपने अभी तक मेरे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें साथ ही बेल बटन प्रेस करें लेटेस्ट अपडेट्स और नोटिफिकेशन के लिए तो चलिए दोस्तों बनाते हैं रेफ्रेशिंग फ्रेश लाइम सोडा फ्रेश लाइम सोडा को बनाने के लिए बहुत ही कम इंग्रीडियन्स चाहिए जो की जाधा तर सबके घरों में होते हैं जो भी इंग्रीडियन्स है देख लेते हैं सबसे पहले हमें यहाँ पे लेना है एक नीमबुक का रस दो फ्रेश पुदीना लीव्स काला नमक, थोड़ी सी आइस क्यूप शुगर सिरप शुगर सिरप बनाने के लिए आपको लेना है आदा कब पानी और आदा कब ही चीनी और इस मिक्स्चर को ग्यास पर रखकर एक बॉil लगवा लेंगे आपका शुगर सिरप रेडी है कुछ कटे हुए नीम्बू के स्लाइजिस, नमक, और लेनी है एक सोडा की बॉटल यह आपको मार्केट में इसली मिल जाएगी सारे इंग्रीडियंट्स रेडी हैं हमारे, अब मॉटर पैसल लेंगे, आब माम दस्ता भी ले सकते हैं इसमें आड़ करेंगे दो पुदीना लीव्स, साथ ही आड़ करेंगे दो आइस क्यूप्स, मडल करेंगे आइस क्यूप्स पुदीना लीव्स को, ताकि जो पुदीना का फ्लेवर है वो अच्छी तरह आइस क्यूप्स में आ जाए हलके हाथ से कूटना है तो रेडी है ये आप एक ग्लास लेंगे जिसमें आपने ये फ्रेश लाइम सोडा सर्फ करना है और उसमें आड़ करेंगे 5 टेबल स्पून शुगर सिरप चुटकी बर काला नमक चुटकी बर ही सफेद नमक जो पुदीना लीफ्स और आइस क्यूब्स मडल की थी वो भी इसमें आड़ कर देंगे लेमन जूस भी डाल देंगे अब बार ही आती है सोडा आड़ करने की तो सोडा कैसे आड़ करना है जैसे कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं एक स्पून लेना है और उसके बैक साइड पर हमें सोडा आड़ करना है दीरे दीरे इससे ही होगा कि एकदम फिल्स नहीं बनेगी और सोडा भार नहीं आएगा सारे इंग्रीडिन्स आड़ कर दिया है अब एक अच्छा सा स्टर करेंगे साही चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे स्ट्रॉ की मदद से जो नीम्बू स्लाइजिस हमने कट किये थे वो भी आट कर देंगे तो त्यार है हमारा रिफ्रेशिंग फ्रेश लाइम सोडा जो की बहुत ही टेस्टी है और साथ के साथ हाट डिसीजिस के चांसिस को कम करता है ट्राइज जरूर करेंगे रेसिपी और शेयर करें में इसा सेजेशन्स और कमेंट्स मिलूंगी ऐसी ही और मज़िदार रेसिपी के साथ तब तक के लिए गुडबाई टेक केर और दोंट फोगेट तो लाइक शेर और सब्सक्राइब